हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। मेरा नाम है सोमेश और मैं आपको पढ़ाता हूँ ENGLISH। आपका स्वागत कर रहा हूँ आपके अपने बनाए उत्तर प्रदेश के number one educational platform UP board Hindi medium Vidyakul में। आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन पोएम जिसका नाम है A Photograph, जिसको लिखा है शर्ली टॉलसन जी ने, और ये आपके बुक का पहला पोएम है। तो बहुत ही अच्छी पोएम है। इसमें जो पोएटेस होती हैं वो अपनी माता जी को याद कर रही होती हैं और उनके बचपन के बारे में बात करती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी पोएम। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि शर्ली टॉलसन जी ये आखिर क्या थी, कौन थी। Shirley Toulson was an English writer born in May 1924। Shirley Toulson जो है वो एक इंग्लिश राइटर थी जिनका जन्म 1924 में हुआ था। She also worked as a journalist and politician. उन्होंने जर्नलिस्ट और पॉलिटिशियन यानी कि राजनेता और पत्रकारिता दोनों के कार्य उन्होंने किए थे। Her books include Shadows in an Orchard. तो उनके जो बुक्स हैं वो क्या हैं, शेडोज इन एन ऑर्कार्ड नाम की उनकी बुक्स है। और Photograph is a powerful poem about loss, memory and time. जो इनकी पोएम है A Photograph, ये बहुत ही शक्तिशाली पोएम है। और ये किसके बारे में बात कर रही है, तो ये लॉस यानी कि जो क्षति हुई है, क्षति हुई है जो इनकी माता जी अभी इस दुनिया में नहीं है, तो जो उनकी क्षति हुई है, जो उनका नुकसान हुआ है उसके बारे में, मेमोरी जो उनकी यादें हैं अपनी माता जी को लेकर के उनके बारे में, एंड टाइम कि कैसे वक्त बदल जाता है, जज्बात बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, उनके बारे में बात की गई है। Despite the fact that it focuses on one speaker's mother and a very specific photograph, it is incredibly moving and relatable. कि हाँ, इसके बावजूद कि ये जो पूरा तथ्य है ये इनके माता जी के बारे में है, लेकिन ये आपको महसूस होगा कि कैसे कैसे समय बीतता जाता है और हमारी ज़िंदगी आगे बढ़ जाती है और हमारी ज़िंदगी में कुछ लोग होते हैं जिनका खालीपन हमें हमेशा महसूस होता रहता है। वो हमारे बीच में भले ना रहें, लेकिन उनका जो, उनकी जो कमी है वो हमको हमेशा याद आती रहती है, हमें हमेशा महसूस होती रहती है, जैसा शर्ली टॉलसन जी अपनी माता जी को याद करती हैं। तो शुरू करते हैं अपनी पोएम को। The cardboard shows me how it was. Cardboard का मतलब होता है कागज का एक आ, क्या कहते हैं, हाँ, कागज का एक फ्रेम होता है जिसके ऊपर फोटो चिपकाई जाती है, उसको बोलते हैं कार्डबोर्ड। जी हाँ, यहाँ पे मीनिंग में भी लिखा है एक सख्त कागज का गत्ता जिस पर छाया चित्र चिपकाई जाती है या फिर फोटो चिपकाई जाती है। तो बेसिकली जो कार्डबोर्ड होता है वो एक फ्रेम होता है, एक, एक कागज होता है जो थोड़ा सा काफ़ी जो है रफ होता है ना, तो उसके ऊपर हम लोग क्या करते हैं, उसके ऊपर हम लोग फोटो चिपका देते हैं, तो वो हमारा कार्डबोर्ड कहलाता है। जैसे कि आप स्टूडियो में कभी फोटो खिंचवाने जाते होंगे तो आप उसको बोलते हैं कि भैया इस फोटो को फ्रेम में लगा के दे दीजिएगा, तो उसी को कार्डबोर्ड बोला जाता है। जी, the cardboard shows me how it was. अब ये बताती हैं कि जो कार्डबोर्ड है वो मुझे दिखाता है, क्या दिखाता है, हाउ इट वॉज, कि ये कैसा था, कि ये कैसा था, यानी कि ये जो कार्डबोर्ड है, ये जो फोटो का फ्रेम है, ये मुझे बताता है, ये मुझे महसूस कराता है कि वो कैसा था, वो वक्त कैसा था, वो पल कैसा था, वो लम्हा कैसा था। When the two girl cousins went paddling, जब जो है दो गर्ल कजिन्स यानी टू गर्ल कजिन्स यानी कि दो चचेरी बहनें जो हैं वेंट पेडलिंग, वो गई थी कहाँ पे, पेडलिंग करने, पेडलिंग कर रही थी। पेडलिंग का मतलब होता है छिछले पानी में, छिछले पानी में नंगे पैर, क्या है, नंगे पैर चलना। जी हाँ, पेडलिंग का मतलब है walking through shallow water in bare feet, यानी कि छिछले पानी पर नंगे पैर चलना। जैसे हम और आप बचपन में क्या किया करते थे, जहां पे थोड़ा कम पानी होता था तो हम लोग अपने चप्पल निकाल करके वहां पे ऐसे ऐसे छपकी छपकी खेलते थे ना, हाँ, पानी में ऐसे, तो उस वही मतलब होता है यहाँ पे। तो ये लोग बेसिकली क्या थी कि ये बीच की फोटो थी, तो बीच में जो पानी आता और जाता रहता है, है ना, तो वो जब छिछला पानी था, यानी कि जब हल्का हल्का सा पानी था, तो ये लोग जो इनकी माता जी थी और उनकी जो दो चचेरी बहनें थी, तो ये उनके साथ में बीच गई हुई थी। तो वहां पे ये क्या कर रही थी, वहां पे वो छिछले पानी पे नंगे पैर चल रही थी, उसी की यहाँ पे बात की गई है। Each one holding one of my mother's hand, each one यानी कि उनमें से प्रत्येक ने होल्ड कर रखे थे, यानी कि होल्ड करना का मतलब है पकड़ रखना। तो वो दोनों लोग क्या थे, ईच वन यानी कि उन दोनों लोगों ने पकड़ रखे थे one of my mother's hands, मेरी माता जी के हाथों को, यानी कि उन दोनों लोगों ने इनकी माता जी के हाथ पकड़ रखे थे, दोनों साइड से दोनों लोगों ने पकड़ रखे थे, यानी इनकी माता जी थी और इनकी माता जी के साथ दो उनकी चचेरी बहनें भी थीं जिन्होंने इनकी माता जी का हाथ पकड़ रखा था और वो लोग छिछले पानी में नंगे पैर चल रहे थे। And she the big girl, और वो जो थी इनमें क्या थी, बिग गर्ल थी, सबसे बड़ी लड़की थी, है ना। यहाँ पे हाइट की भी बात हो रही है, एज की भी बात हो रही है कि ये अपने माता जी के बारे में बता रही हैं कि इनकी माता जी कौन है, ये जो फोटो में, तो फोटो में कौन है, जो सबसे बड़ी वाली लड़की है वो इनकी माता जी हैं। And she the big girl some twelve years और सो, और जिनकी उम्र लगभग बारह वर्ष या उससे अधिक है, है ना। तो इनकी माता जी हैं जिनकी उम्र क्या है, लगभग बारह वर्ष की है। तो ये अपने माता जी को याद करती हैं एक फोटो फ्रेम को देख करके कि ये देखो मेरी माता जी हैं, उनके साथ में उनकी दो चचेरी बहनें हैं और वो लोग दोनों साइड से इनकी माता जी का हाथ पकड़ के छिछले पानी में नंगे पैर बीच पे ये लोग चल रहे हैं और इस समय उनकी उम्र लगभग कितनी है, 12 वर्ष या उससे थोड़ी सी अधिक है, यानी लगभग लगभग 12 वर्ष है। आप देख सकते हैं कि ऐसे जो है उनकी माताजी बीच में है और दोनों साइड में उनकी चचेरी बहनें हैं जी। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। All three stood still to smile through their hair. All three, वो तीनों जो हैं, स्टूड स्टिल, वो तीनों खड़ी थी। कैसे खड़ी थी? स्टिल, स्टूड का मतलब होता है खड़े रहना, स्टिल का मतलब एकदम स्थिर रहना, बिना हिले डुले। वो तीनों बिना हिले डुले खड़ी थी। ये दूसरे फोटो की बात की जा रही है। To smile through their hair, कहा भैया? टू स्माइल, वो लोग क्या थे, एकदम बिना हिले डुले खड़े हुए थे। To smile through their hair, और वो अपने बालों के बीच में से उनकी स्माइल देखी जा सकती थी। वो लोग मुस्कुरा रहे थे। कैसे? बालों के बीच से। बालों के बीच से कैसे? कि उनके चेहरे के सामने जो है उनके बाल आ गए थे, लेकिन उनकी जो स्माइल थी वो उनके बालों के बीच से दिखाई दे रही थी। इतनी प्यारी उनकी स्माइल थी। तो जो पोएट होती हैं, पोएटेस होती हैं शर्ली टॉलसन जी, वो याद करती हैं कि इनकी माता जी की स्माइल कितनी प्यारी है। At the uncle with the camera, और वो अपने अंकल के साथ होती हैं विद द कैमरा, कैमरे के पास जो उनके अंकल जी होते हैं जो फोटो क्लिक कर रहे होते हैं ना, तो वो अपने अंकल के पास होती हैं जो कि कैमरे के साथ होते हैं अंकल जी। अ स्वीट फेस, एक बहुत ही प्यारा सा चेहरा होता है उनका। अ स्वीट फेस, बहुत ही प्यारा चेहरा। माई मदर्स, इनकी माता जी का, ये बताती हैं कि मेरी माता जी का बहुत ही प्यारा चेहरा दिख रहा होता है। That was before I was born, और ये तब की बात है जब भैया जब मेरा जन्म नहीं हुआ था, ऐसा ये बता रही हैं। That was before I was born, ये तब की बात है जब मेरा जन्म नहीं हुआ था, यानी कि मेरे जन्म से पहले की बात है। एंड द सी, और ये समुद्र के बारे में बात कर रही हैं कि जो सी है, विच अपीयर्स, जो प्रतीत होता है, टू हैव चेंजलेस, कि जो प्रतीत होता है कि वो बहुत ही कम बदला है। क्यों? क्योंकि इनकी माता जी अब नहीं है, है ना। लेकिन जो समुद्र है वो क्या है, वो ऐसा लगता है वो बहुत कम बदला है, बाकी चीजें बहुत ज्यादा बदल गई हैं। अब ना मेरी माता जी हैं, अब ना वो उनका बचपन है, और ना अब वो मेरे साथ हैं, लेकिन जो समुद्र है वो ऐसा लग रहा है कि वो बहुत कम बदला है। समुद्र अभी बहुत कम बदला है, लेकिन बाकी सारी चीजें बहुत ज्यादा बदल चुकी हैं। वॉश देयर टेरिबली ट्रांजिएंट फीस, और जो भैया क्या था, जो सी था वो क्या कर रहा था, वॉश्ड देयर, यानी कि जो सी का पानी था वो धुल दे रहा था, वॉश कर दे रहा था। देयर टेरिबली ट्रांजिएंट फीट, उनका जो टेरिबली का मतलब होता है भयानक रूप से या पूरी तरीके से, अत्यधिक रूप से, है ना। तो वो क्या कर रहा था, वो धुल दे रहा था, साफ कर दे रहा था उनके पैरों को। ट्रांजिएंट फीट का मतलब है, ट्रांजिएंट का मतलब होता है क्षणिक, जो बहुत कम समय के लिए हो। तो वहां पे क्या होता है बीच पे कि पानी आता है और तुरंत ही चला जाता है। तो पानी आया और उनके पैरों को, इनकी माता जी के पैरों को क्या है, पूरी तरीके से क्षणिक, बहुत ही थोड़े समय के लिए आया और पूरी तरीके से साफ कर दिया, वॉश कर दिया, धुल दिया और सीधे चला गया, है ना। तो ये यहाँ पे ये बात की गई है कि ये अपने माताजी को याद करती हैं कि इनकी माताजी, उनका, उनकी जो स्माइल है वो कितनी प्यारी है, कितनी प्रीशियस है। क्यों? क्योंकि अब ये सिर्फ याद कर सकती हैं, क्योंकि इनकी माताजी अब इनके साथ नहीं हैं, इनकी माताजी अब इनके साथ नहीं है, तो ये सिर्फ उनको याद कर सकती हैं, तो वो याद कर रही हैं। सम 20-30 इयर्स लेटर, अब ये जब की बात है वो कम से कम अब लगभग 20 से 30 वर्षों के बाद, ये दूसरी सिचुएशन बता रही हैं, सम 20-30 इयर्स लेटर, कि लगभग 20 और 30 वर्षों के बाद she would laugh, वो हंसती, एट दी स्नैपशॉट। स्नैपशॉट का मतलब उस फोटो को देख के, उस तस्वीर को देख के इनकी माताजी जरूर हंसती। See Betty and Dolly, Betty and Dolly को देख के, बेटी एंड डॉली कौन है? उनकी माता जी की जो दो चचेरी बहनें हैं वो हैं, तो इनकी फोटो को देख करके ये हंसती। She would say, और वो ये कहती, and look how they dressed us for the beach, कि हमको जो है बीच के लिए कैसे तैयार किया गया था, ये देख के वो पक्का हंसती, इस फोटो को देख करके वो पक्का हंसती। यानी कि एक ये दूसरी फोटो है जहाँ पे वो लगभग 20 से 30 वर्षों की बाद वाली फोटो है, है ना, जिसमें जो पोएट हैं उनकी मदर और उनकी जो दो चचेरी बहनें हैं वो लोग साथ में होते हैं और उन्होंने जो कपड़े पहने होते हैं इसके बारे में जो हमारी पोएट हैं शर्ली टॉलसन जी वो बताती हैं कि अगर मेरी माता जी इसको देखती तो वो पक्का हंसती और वो तस्वीर को देख के हंसती और वो बेटी और डॉली को भी देख के हंसती और वो कहती कि भैया हम लोग कैसे लग रहे थे जब हमको ड्रेस के लिए, हमें बीच के लिए हमें कैसे कपड़े पहनाए गए थे, हमें कैसे कपड़े पहनाए गए थे ड्रेस के लिए और उसको मतलब बीच के लिए, है ना, तो हमें बीच के लिए कैसे ड्रेस्ड अप किया गया था, कैसे तैयार किया गया था, तो वो चीज़ देख के वो हंसती, पक्का हंसती। The sea holiday was her past, और ये बताती हैं कि वो लोग कितना खुश थी उस टाइम, है ना, क्यों? क्योंकि उनके साथ उनकी बहनें थी, वो बचपन की बात है और ये थोड़ी सी जवानी की बात है, 20 से 30 वर्ष के बीच की, लेकिन वो बहुत खुश थी, उनके माताजी के चेहरे पे स्माइल थी, ठीक है। लेकिन क्या था, the sea holiday was her past, ये जो सी हॉलीडे था, जो समुद्र की छुट्टियां थीं, ये क्या था, ये उनका पास्ट था, ये उनका अतीत था, इनकी माताजी का अतीत था। ये बताती हैं कि ये जो सी हॉलीडे था ये माताजी का अतीत था, वॉज हर पास्ट, यानी कि माताजी का अतीत था। माइन इज हर लाफ्टर, और मेरे लिए क्या अतीत है, उनकी हँसी। माइन इज हर लाफ्टर, यानी कि जो सी हॉलीडे है वो माता जी के लिए अतीत है, क्योंकि माता जी तो अब है नहीं, तो वो उनके अतीत की बात है, वो उनके अतीत की बात है, मेरे माता जी के अतीत की बात है। वो जो सी हॉलीडे था, वो जो समुद्र वाली छुट्टियां थीं, वो मेरी माता जी के लिए अतीत की बात थी, और मेरे लिए अतीत की बात है उनकी स्माइल, उनकी जो मुस्कान है वो अब मेरे लिए अतीत की बात है। यानी कि इसका मतलब अब उनकी माता जी इस दुनिया में नहीं है और इस बात को याद करके वो थोड़ी सी दुखी हो जाती हैं।
क्यों? क्योंकि उनकी माता जी को जब अपनी माता जी की फोटो देखती हैं तो उनको ये महसूस होता है कि अब इनकी माता जी इनके साथ में नहीं है, उनको बहुत ही ज़्यादा दुख होता है। ठीक है, बोथ व्राई यानी कि दोनों लोग क्या हैं, आशाहीन हैं, दोनों लोग निराश हैं। With the laboured ease of loss, laboured का मतलब बहुत ही मेहनत से किया गया, कठिनाई से प्राप्त किया गया, है ना। लेबर्ड का मतलब बहुत ही मेहनत से, कठिनाई से। ईज, ईज का मतलब होता है आराम या चैन या राहत। ऑफ लॉस, लॉस का मतलब होता है नुकसान, यानी कि क्या था, दोनों लोग निराश थे। किस चीज से? दोनों लोग निराश थे। क्यों? क्योंकि बहुत ही कठिनाई से इनको राहत प्रदान हुआ था। और भैया किससे राहत प्राप्त हुआ था? ऑफ लॉस, यानी कि हानि, किसी को खो देना। तो क्या था, किसी को खो देने का इनको क्या महसूस हुआ था? इनको किसी को खो देने का राहत महसूस हुआ था, कठिनाई भी प्राप्त हुई थी। यानी कि यहाँ पे दो चीजें हैं और इस बात से क्या थे, दोनों लोग निराश थे। यानी दो चीजें हैं, पहला तो ये फोटो को देखती हैं तो इनको राहत महसूस होती है, ठीक है, फोटो को देखती है तो राहत महसूस होती है कि मेरी माता जी कितनी खुशी थी। दूसरा इनको क्या है, अफसोस होता है, लॉस। ईज ऑफ लॉस का मतलब बहुत आसानी से या राहत से, चैन से जो इनको क्या हुआ था, जो इनको नुकसान हुआ था, है ना। मतलब वो किसी को पता नहीं होता ना कल क्या हो जाएगा, तो क्या था, बहुत ही आसानी से ये क्या हुआ था, ये नुकसान हो गया था, इन्होंने अपनी माताजी को खो दिया था। लेबर्ड का मतलब होता है बहुत परिश्रम करना या कठिनाई से प्राप्त करना। लेबर्ड का मतलब क्या होता है, लेबर्ड का मतलब होता है बहुत परिश्रम करना या कठिनाई से प्राप्त करना। तो ये जो राहत थी, ये जो राहत थी भाई साहब, है ना, वो क्या था, वो वो लोग निराश हो गए हैं। बोथ व्राई यानी कि दोनों लोग निराश हैं, दोनों लोग क्या हैं, आशाहीन हैं, दोनों लोग निराश हैं, दोनों लोग आशाहीन हैं। With the with the laboured ease of loss, with the laboured ease of loss, यानी कि दोनों लोग निराश हैं, जो कठिनाई से प्राप्त किया गया इनका चैन है, जो राहत है किसी को खो देने का, यानी कि दोनों लोग निराश हैं। एक तो इनको ये है कि मेरी माताजी ऐसे थी तो इनको चैन भी है, और दूसरा इनको दुख भी है, ये निराश भी हैं कि भैया ये सब क्या था, इन्होंने इस क्रम में अपनी माताजी को खो दिया है। तो ये खुशी की भी बात है कि मेरी माताजी उस टाइम खुश थी, तो जब ये देखती हैं तो इनको खुशी महसूस होती है। फिर इनको याद आता है कि मेरी माताजी तो है नहीं, तो ये दुखी हो जाती हैं। तो इस पूरी लाइन का ये मतलब है जी। अब बढ़ते हैं आगे। Now she has been dead nearly as many years. अब क्या है, अब उनकी मृत्यु हो चुकी है। नियरली एज मेनी ईयर्स, कि लगभग भैया इतने वर्ष हो गए, एज द गर्ल लिव्ड, कि जितने वो लड़की जीवित रही, यानी अब उनकी मृत्यु हो चुकी है जब तक वो लड़की जीवित थी, है ना। वो लड़की कौन, जो फोटो वाली लड़की है ना, वो जब तक जीवित थी तब तक ये भी जीवित थी, तब तक ये भी जीवित थी, मतलब इनकी माता जी ही तो थी। जी हाँ, तो यही यहाँ पे कहा गया है। Now she has been dead, यानी कि अब उनकी मृत्यु हो चुकी है। Nearly as many years as that girl lived, लगभग लगभग इतने ही वर्ष हो चुके हैं जितने की क्या है, एज दैट गर्ल लिव्ड, जितने की ये जो लड़की है इसको जीवित रहते जितने दिन हो चुके हैं उतनी ही माता जी को मरे हुए हो चुके हैं, क्योंकि दोनों लोग एक ही हैं। तो इस लाइन का ये मतलब हुआ। एंड ऑफ दिस सर्कमस्टेंसेस, और ये जो परिस्थिति है, एंड ऑफ दिस सर्कमस्टेंसेस, और ये जो परिस्थिति है, there is nothing to say at all, यानी कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है, देयर इज नथिंग, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, टू से एट ऑल यानी कुछ कहने के लिए मेरे पास कुछ भी कहने के लिए कुछ भी नहीं, यानी कि कहने के लिए कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि इनको जो नुकसान हुआ है, जो पीड़ा हुई है, जो दुख हुआ है, अपनी माता जी की फोटो को इन्होंने देखा, इनको थोड़ा सा सुकून मिला, लेकिन उससे ज़्यादा ये निराश भी हो गई। इनको वो दुख महसूस हो रहा है, इनको वो पीड़ा महसूस हो रही है अपनी माता जी को खोने की, जिसके, अ, लिए ये, अ, बोल रही हैं कि क्या है कि मैं अब इस पे क्या ही बोलूं, there is nothing to say at all, कि मेरे पास अब कुछ भी नहीं है कहने के लिए, इस बारे में बताने के लिए। क्यों? क्योंकि ये अंदर से बहुत ज़्यादा दुखी हैं, और जो इंसान दुखी होता है किसी के याद में, है ना, किसी के याद में जो व्यक्ति बहुत दुखी होता है तो उसके पास बोलने के लिए कोई शब्द नहीं होता है। जब कोई इतना बड़ा दुख आ जाए तो क्या होते हैं, हमारे शब्द कम पड़ जाते हैं, हमें समझ नहीं आता हमें क्या बोलना है, अब हम इसके बारे में क्या समझाएँ, अब हम इसके बारे में क्या बोलें। तो यहाँ पे वही बात की गई है, इट्स साइलेंस, और इसकी जो शांति है, इसका जो खालीपन है, इसकी जो चुप्पी है, साइलेंसेस, वो हमें शांत कर देती है। यानी कि इसकी जो शांति है, ये जो माहौल है, ये जो फोटो है, ये जो खालीपन है, है ना, ये क्या करती है, ये हमें शांत करा देती है, ये हमें शांत करा देती है, हमें चुप करा देती है। तो ये थी आपकी पोएम। शर्ली टॉलसन जी ने, शर्ली टॉलसन जी ने क्या किया है, ये जो शांति है, ये जो चुप्पी है, वो क्या है भैया, वो हमें बोलने नहीं देती, हमें बिल्कुल शांत करा देती है। तो ये आपकी पोएम थी, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। अब चलते हैं Central Idea की ओर। Central Idea जो कि आपके एग्जाम के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपके एग्जाम में 4 मार्क्स का आता है। जी हाँ, 4 नंबर का आता है, तो ध्यान दीजिएगा। Central Idea में देखते हैं, Shirley Toulson's poem A Photograph is a tribute to her mother. Shirley Toulson की जो पोएम है A Photograph, ये क्या है, ये श्रद्धांजलि है, इज अ ट्रिब्यूट, ये श्रद्धांजलि है टू हर मदर, उनकी माता जी के लिए। द पोएम डिस्क्राइब्स, ये जो कविता है ये बताती है, ये वर्णन करती है 3 stages in the passage of time, यानी कि 3 स्टेजेस, जो 3 चरण हैं किस चीज के, पैसेज ऑफ टाइम यानी समय जो बीत रहा है, समय जो परिवर्तन है, इसके जो 3 चरण हैं उसके बारे में बताता है। जो हमारा समय में परिवर्तन हो रहा है उसके 3 चरणों के बारे में बात करता है। इन द फर्स्ट स्टेज, पहले चरण में, the photograph shows the poetess mothers standing at the beach enjoying her holiday with her 2 girl cousins. जो पहला फोटो है वो ये दिखाता है कि जो पोएटेस की मदर हैं वो क्या कर रही हैं, वो खड़ी हैं एट द बीच, वो बीच पे खड़ी हैं और इंजॉय कर रही हैं अपनी छुट्टी, यानी अपनी छुट्टियों को बहुत ही खुशी से वो मना रही हैं with her two girl cousins, अपनी दो चचेरी बहनों के साथ वो बीच पे आई हैं अपनी छुट्टियां मनाने और बहुत ही खुश हैं, बहुत ही आनंद में हैं, बहुत ही प्रसन्नता में हैं। She was around 12 years old at that time, और लगभग लगभग उनकी उम्र जो है उस व-, उस बारी क्या होती है, यानी इस फोटो में क्या होती है, लगभग 12 वर्ष की होती है उस समय जब वो फोटो है, जब उनकी माताजी बीच पे जा रही होती हैं या बीच पे होती हैं अपनी बहनों के साथ, उस टाइम पे उनकी एज जो है वो 12 इयर्स की होती है। जी हाँ। The second stage takes us 20 और 30 इयर्स लेटर, और जो दूसरा स्टेज है वो लगभग हमको 20 या 30 वर्ष के बाद का मिलता है। The mother would laugh at the way she and her cousin were dressed up, और जो उनकी माता जी हैं वो बताती हैं कि वो पक्का जो है वो हंसती एट द वे कि जिस तरीके से शी एंड हर कजिन्स, कि वो और उनकी चचेरी बहनें वर ड्रेस्ड अप, कि वो जिस तरीके से तैयार हुई थी फॉर द बीच हॉलीडे, यानी कि वो पक्का हंसती कि जिस तरीके से वो और उनकी चचेरी बहनें छुट्टियां मनाने के लिए समुद्र में छुट्टियां मनाने के लिए, है ना, सी हॉलीडे यानी कि समुद्र में वो लोग जो बीच पे घूमने जा रहे थे वो छुट्टियां मनाने के लिए जिस हिसाब से वो लोग तैयार हुई थी, इस फोटो को देख करके इनकी माताजी अगर आज होती तो पक्का हंसती। जी हाँ। इन द थर्ड स्टेज, और ये थर्ड स्टेज के बारे में बताया जा रहा है, तीसरे चरण के बारे में बताया जा रहा है। द पोएट रिमेम्बर्स, कि जो पोएट हैं वो रिमेम्बर कर रही हैं, वो याद कर रही हैं द डेड मदर, अपनी जो, अ, माता जी हैं जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, जिनकी मृत्यु हो चुकी है, अपनी डेड मदर को ही वो याद कर रही हैं विद अ हैवी हार्ट, बहुत ही भारी मन से याद कर रही हैं अपनी माता जी को। The photograph revives a nostalgic feeling in the poetess, और ये जो फोटोग्राफ है, ये जो फोटोग्राफ है, ये जो त-, तस्वीर है, ये जो फ्रेम है, ये जो फोटो है, रिवाइव्स, ये याद दिलाता है, ये क्या करता है, रिवाइव करता है, ये पुनर् क्या करता है भैया, फिर से जीवित करता है। नॉस्टैल्जिक, नॉस्टैल्जिक का मतलब उदा-, उदासीन, जी उदासीन, फीलिंग्स का मतलब भावना, तो ये उदासीन भावना को, उदासीन भावना को फिर से जागृत करता है, है ना, उदासीन भावना को फिर से जागृत करता है। वो अपनी माता जी को जब देखती हैं, इसका क्या मतलब है कि वो जब अपनी माता जी को देखती हैं तो उनको फिर से वो खालीपन आता है, उनको फिर से अपनी माता जी की याद आती है, तो वो जो नॉस्टैल्जिक फीलिंग है, जो उदासीन भावना है, वो फिर से जागृत हो जाती है, वो फिर से रिवाइव हो जाती है। तो ये था भैया आपका, ये था आपका Central Idea. तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, जी हाँ, है ना। इसका भी अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जी हाँ भैया, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए जी।
चलिए अब आते हैं एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस यानी कि आपके जो पोएम है उसके कुछ स्टैंजाज दिए जाते हैं और स्टैंजा से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस चैप्टर के हम सारे एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम के लिहाज से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। The cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling, each one holding one of my mother's hands, and she, the big girl, some 12 years or so. यानी कि वो जो कार्डबोर्ड था, वो जो तस्वीर थी, वो मुझे बता रही थी कि वो समय कैसा था, वो वक्त कैसा था। When the two girl cousins went paddling, की जब दोनों चचेरी बहनें कहाँ गई थीं, पेडलिंग करने गई थीं, यानी कि छिछले पानी में नंगे पैर वो लोग चल रही थीं। Each one holding one of my mother's hand, और उनमें से ईच वन यानी कि प्रत्येक ने मेरी माता जी के हाथों को पकड़ रखा था, यानी दोनों लोगों ने मेरी माता जी के हाथों को पकड़ रखा था। And she the big girl some 12 years or so, और वो जो बड़ी वाली लड़की थी लगभग 12 वर्ष या उससे अधिक, वो कौन थी, वो इनकी माता जी थी, उनके बारे में बताता है। What does the cardboard here refer to, जो कार्डबोर्ड है यहाँ पे, जो भैया कार्डबोर्ड है, जो फोटो का फ्रेम है, वो क्या रेफर कर रहा है, वो क्या बता रहा है। The cardboard here refer to a thick and stiff paper on which the photograph of the poet's mother was pasted. यानी कि हमें कार्डबोर्ड क्या बता रहा है कि ये भैया क्या है, ये एक पेपर है जो कि क्या है, थिक एंड स्टिफ है, थिक एंड स्टिफ पेपर है, on which the photograph of the poetess mother was pasted, जिसपे इनकी माता जी की जो पोएटेस हैं उनकी माता जी की जो फोटो है वो चिपकाई गई है। तो यही मतलब हुआ हमारे कार्डबोर्ड का इस पोएम में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। What does the cardboard depict, जो कार्डबोर्ड है ये हमें क्या बताता है। The cardboard depicts three girls, जो कार्डबोर्ड है वो क्या बताता है भैया, वो बताता है तीन लड़कियों के बारे में। कौन-कौन रहता है, they are the poetess mother and her two cousins, कि ये पोएटेस की मदर होती हैं और उनकी दो चचेरी बहनों के बारे में बताता है, Dolly and Betty enjoying a sea holiday. उनका नाम भी दिया गया है, तो आपको ध्यान देना है कि आप भैया क्या है बता सकते हैं उनका नाम भी। और वो लोग क्या कर रहे थे, वो लोग एंजॉय कर रहे थे, वो लोग, वो लोग छुट्टियां मना रहे थे, सी हॉलीडे है ना, सी हॉलीडे यानी समुद्र की छुट्टियां, समुद्र वाली छुट्टियां भैया मना रहे थे, सी हॉलीडे। जी हाँ। Where had they gone for outing, वो लोग बाहर है ना, आउटिंग के लिए कहाँ गए थे, आउटिंग का मतलब बाहर है ना, बाहर घूमने के लिए वो लोग कहाँ गए थे, तो वो लोग कहाँ गए थे, they had gone out for a sea holiday, वो लोग सी हॉलीडे के लिए बाहर गए थे, सी हॉलीडे के लिए बाहर गए थे, बीच में घूमने के लिए बाहर गए थे। Who is the big girl mentioned here, कि इनमें भैया जो बिग गर्ल है वो किसके बारे में बताया गया है, किसको मेंशन किया गया है, है ना, यानी कि बिग गर्ल जो है वो भैया कौन है, तो ये आपको बताना है। The big girl mentioned here is the poetess mother. जो यहाँ पे बिग गर्ल है वो कौन है, वो पोएट की मदर है, पोएट्स मदर, ये पोएट की मदर है, माता जी हैं। Was 12 year old at the time of sea holiday, जिनकी उम्र 12 वर्ष की है उस समय की, जबकि ये तस्वीर है जब वो छुट्टियाँ मनाने के लिए गई हुई थी। The mother's cousins Betty and Dolly were younger to her, और इनकी जो मदर की चचेरी बहनें हैं बेटी एंड डॉली, वो लोग क्या थी, वो इनकी माता जी से छोटी थी, है ना। तभी तो बिग गर्ल बताया गया है कि फोटो में जो बिग गर्ल हैं यानी इनकी माता जी हैं वो बड़ी थी, उनकी हाइट भी और उनकी एज भी। जी हाँ। Who were the three girls captured in the photography? भैया कौन था? Who were the three girls, कि वो तीन लड़कियाँ कौन थी कैप्चर्ड इन द फोटोग्राफी, जिनकी तस्वीर थी फोटो में, जो तस्वीर थी भैया है ना, जिनकी तस्वीर खींची गई थी, तो वो तीनों लड़कियाँ कौन थी? The three girls captured in the photography were the mother of the poetess and her two cousins Betty and Dolly. वो जो तीन लोग थी उनमें से एक कौन था? एक पोएट्स की माताजी थी और दो उनकी चचेरी बहनें थीं। जी हाँ, तो यही आपका आंसर है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसीलिए मैं स्क्रीन के सामने से हट गया हूँ। जी हाँ, स्क्रीनशॉट ले लेंगे। अब आते हैं अगले स्टैंजा की ओर। All three stood still to smile through their hair, कि वो तीनों एकदम स्थिर, एकदम शांत खड़े हुए थे और जो क्या है वो लोग मुस्कुरा रहे थे अपने बालों के बीच से, यानी कि उनकी जो जुल्फें थीं, उनके जो बाल थे वो आगे आ गए थे और उनके बालों के बीच से उनकी जो प्यारी सी मुस्कान थी वो दिखाई दे रही थी। At the uncle with the camera, और वो अंकल के साथ थी जो कि जिनके हाथों में कैमरा था। अ स्वीट फेस, एक बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा चेहरा था। माई मदर्स, मेरी माता जी का। That was before I was born, और ये तब की बात है, ये तब की बात है भैया जब जो है मेरा जन्म नहीं हुआ था, यानी मेरे जन्म से पहले की बात है। And the sea which appears to have changeless, और जो समुद्र है जो कि ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वो बहुत ही कम बदला है, जिसमें बहुत ही कम बदलाव हुए हैं। Wash their terribly transient feet, और उसने उनके पैरों को बहुत तेजी से बहुत ही कम समय में धुल दिया था, साफ कर दिया था। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। जी हाँ, अब इसके क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। What does the poetess mean by smile through their hair? Poetess का क्या अर्थ है जब वो बताती हैं कि स्माइल थ्रू देयर हेयर, कि वो अपने बालों के बीच से स्माइल कर रही थी, तो इस बात का क्या अर्थ है, इस बात से आप क्या समझते हैं? The poetess says that the mother and her two cousins were at a sea beach, it must be windily airy there, यानी कि वो वहाँ पे क्या था, वहाँ पे जरूर जो है तेज तूफान या आंधी या हवा चल रही होगी। So their hair were flying towards their faces, so उनके जो क्या है, जो उनके हेयर हैं वो उड़ रहे होंगे उनके चेहरे के ऊपर, which were smiling while uncle was taking their photograph. और वो लोग इसीलिए भैया स्माइल कर रही थी, स्माइल कर रही थी। और जब भैया उनके अंकल जो है वो उनकी फोटो ले रहे थे, वो तस्वीर ले रहे थे, यानी कि जो बाल हैं उनके बाल आगे आ गए थे, तो उसी के बीच से वो स्माइल कर रही थी। और बाल आगे क्यों आ गए थे? क्योंकि शायद वहां पे क्या है, शायद वहां पे हवा बहुत तेज चल रही होगी, इस वजह से। जी हाँ, अगला क्वेश्चन है what has not changed over a period of time, कि क्या नहीं बदला है इतने समय के बाद, इतने समय के बाद क्या नहीं बदला है, क्या परिवर्तन नहीं हुआ है। The sea has remain unchanged, कि जो समुद्र है वो अभी भी क्या है, वो अभी भी अपरिवर्तित है, अनचेंज्ड है, मतलब जिसमें बिल्कुल भी परिवर्तन नहीं हुआ है। ओवर द ईयर्स, इतने वर्षों के बाद भी, the sea photograph was taken but the life of the people in the photograph has changed completely, यानी कि वो जो समुद्र में फोटोग्राफ लिया गया था वो क्या था भैया, समुद्र में फोटो तो लिया गया था, लेकिन जो फोटो में लोग थे, but the life of the people, यानी कि जो लोग हैं <clears throat> उस फोटोग्राफ में और उनका जो जीवन है वो क्या था, वो बदल चुका था पूरी तरीके से। यानी कि समुद्र में, समुद्र के साथ जो तस्वीर ली गई थी, तो समुद्र तो अभी भी वैसा है, लेकिन समुद्र के साथ में फोटो में जो और लोग भी थे, क्योंकि जब फोटो ली जाएगी तो समुद्र की भी फोटो आ जाएगी ना, उसकी भी इमेज आ जाएगी। तो ये बता रही हैं कि भैया क्या था कि समुद्र तो अभी भी वैसा ही है, हम लोग कभी जाते हैं तो वैसा ही है, लेकिन जो इस फोटो में समुद्र के साथ में और जो लोग हैं, जो तीनों लोग हैं, उनमें से क्या है, मेरी माता जी अब इस दुनिया में नहीं है, यानी कि उनका जीवन बदल गया है। और समुद्र क्या है, वो तो अभी भी अनचेंज्ड लग रहा है, अपरिवर्तित लग रहा है। तो इसका ये मतलब हुआ है। जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे, जी हाँ, जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जी आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक्सप्लेन टेरिबली ट्रांजिएंट फीट, आपको एक्सप्लेन करना है कि टेरिबली ट्रांजिएंट फीट क्या है। The poetess contrast the eternity of the sea with the morality of humans. जो पोएटेस हैं, है ना, वो कंट्रास्ट करती हैं। कंट्रास्ट का मतलब वो बताती हैं, वो विरोध बताती हैं कि दोनों में कैसे विरोधाभास है। The eternity of the sea, की जो सी है उसकी क्या है, उसकी इटर्निटी की वो क्या है, वो भैया हमेशा ऐसे ही रहेगा, उसकी अमरता के बारे में। With the mortality of humans, और ह्यूमंस जो हैं क्या है, वो नश्वर हैं, मतलब नश्वर नहीं है ना, ह्यूमंस क्या है, ह्यूमंस तो भैया उनको एक ना एक दिन जाना ही है, मॉर्टेलिटी है ना, यानी कि उनको तो मरना ही है, लेकिन जो समुद्र है वो क्या है, वो अनंत है, है ना, उसका वो कभी खत्म नहीं होगा, वो शाश्वत है। लेकिन मनुष्य क्या है, मनुष्य का समय जो है वो भैया निश्चित है, है ना, मनुष्य की मॉरल, मॉर्टेलिटी के बारे में है, है ना, नश्वरता के बारे में है।
ठीक है। The sea in the photograph has not changed compared to those feet which it was washing. और जो सी है इस फोटो में, जो समुद्र है इस फोटो में, वो नहीं परिवर्तित हुआ है। इन कंपैरिजन, है ना, अगर उसकी तुलना की जाए किससे, दोज फीट, उन पैरों से जो समुद्र जो है धुल रहा था, उन पैरों से तुलना की जाए तो समुद्र बिल्कुल भी नहीं बदला है। लेकिन क्या है, जो लोग हैं जिनके पैर वो धुल रहा है वो अभी इस दुनिया में नहीं है। The poetess mother has perished but the sea is still the same. उनकी माता जी अब नहीं है, समाप्त हो चुकी हैं, खत्म हो चुकी हैं, उनकी डेथ हो चुकी है, लेकिन जो समुद्र है वो अभी भी स्थिर है और अभी भी वो वैसा का ही वैसा है, अभी भी वो सेम टू सेम है। जी हाँ। When and where was the photograph taken, यानी कब और कहाँ वो फोटो लिया गया था। The photograph was taken on the sea beach by the mother's uncle. जो फोटोग्राफ था वो सी बीच पे, समुद्र के बीच पे लिया गया था, बाय द मदर्स अंकल, यानी कि जो इनकी माता जी थी उनके अंकल के द्वारा, उनके चाचा जी के द्वारा। When she was enjoying her holidays with her two cousins, जब वो अपनी छुट्टियों को एंजॉय कर रही थी, अपनी छुट्टियों को मना रही थी अपनी दो चचेरी बहनों के साथ, तब वो फोटो लिया गया था उनके चाचा जी के द्वारा। तो यही आपका आंसर है। जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे भैया, जल्दी से ले लीजिए। जी हाँ। Who captured the photograph, किसने फोटो लिया था? The uncle of the poetess mother captured the photograph. जो पोएटेस की माता जी हैं उनके जो अंकल थे उन्होंने फोटोग्राफ कैप्चर्ड किए थे, उन्होंने फोटोग्राफ क्लिक किए थे, खींचे थे। ठीक है, अगला स्टैंजा देख लेते हैं। सम 20-30 इयर्स लेटर, की कुछ 20 से 30 वर्षों के बाद, she would laugh at the snapshot, कि वो पक्का हंसती उन तस्वीरों को देख करके, वो पक्का हंसती उन तस्वीरों को देख करके। सी बेटी एंड डॉली, कि वो बेटी और डॉली को देख करके, she would say, कि वो कहती, and look how they dressed us for the beach, कि देखो कैसे उन लोगों ने हमें तैयार किया है बीच के लिए, है ना। यानी कि माता पिता ने जिन्होंने भी तैयार किया है उनको देख के क्या बोलती कि देखो मुझे, हम लोगों को कैसे तैयार किया गया है बीच के लिए, तो वो पक्का हंसती। ठीक है, and look how they dressed us for the beach, the sea holiday was her past. और जो सी हॉलीडे है वो क्या था, वो उनका अतीत था, उनकी माता जी का अतीत था। माइन इज हर लॉफ्टर, और मेरे लिए उनकी जो हंसी है वो अतीत है। बोथ राई, दोनों निराश हैं, विद द लेबर्ड, कि जो इतना काम किया गया चैन के लिए, और वो क्या था, और उससे भैया जो चैन है नुकसान हो गया है, है ना, नुकसान है, किसी को खो देने का जो चैन है वो बहुत कठिनाई से प्राप्त किया गया है, इससे दोनों लोग बहुत निराश हैं, इससे दोनों लोग बहुत निराश हैं। यानी कि पहली बात तो इनको चैन भी है क्योंकि अपनी माताजी को देखती हैं, है ना, या इनकी माताजी को क्या है, Laboured ease of loss, कि भैया क्या है, इनकी माता जी भी राहत की सांस ले रही हैं क्योंकि वो इस दुनिया में नहीं है। ये राहत की सांस ले रही हैं क्यों? क्योंकि ये अपने माता जी को याद कर रही हैं। लेकिन इनका नुकसान भी हुआ है, है ना। क्या है, ये जो चैन मिला है वो किससे है, ऑफ लॉस, यानी कि किसी को खो देने से ये चैन मिला है, किसी को खो देने की ये राहत है जो कि बहुत कठिनाई से प्राप्त किया गया है। और इस वजह से क्या है, बोथ राई, दोनों लोग क्या हैं, निराश हैं, दोनों लोग निराशा से भरे हुए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Who did she laugh, कि वो भैया कौन बोल रहा है कि she laughed. The poetess mother probably laughed because of the funny dresses that they were wearing for the sea holiday. जी हाँ, कि कौन हंसता, तो भैया उनकी माता जी हंसती, जिस प्रकार के उन्होंने मजेदार जो कपड़े पहने थे, है ना, हंसने वाले कपड़े पहन रखे थे, तो इस वजह से। ठीक है, Why does the poetess say the sea holiday was her past, कि क्यों, अ, पोएटेस बोलती हैं कि जो सी हॉलीडे है, जो समुद्र की छुट्टियाँ हैं, वो उनका पास्ट थी। माइन इज हर लॉफ्टर, और मेरे लिए उनकी हँसी उनका अतीत है। तो इसलिए क्योंकि उनकी माता जी अब नहीं है। The poetess mother is long dead not, the sea holiday was a part of her past, है ना। The sea holiday was a part of her past. Her laughter on seeing the photograph many years later has become a part of the poetess past. The poetess is grieving at the absence of her mother. कि भैया उनका, उनकी जो, अ, स्माइल है उनकी माता जी की फोटोग्राफ में, वो क्या है, वो अ पार्ट है किसकी, पोएट, जो पोएटेस हैं उनका वो पास्ट है, उनकी माता जी का भी पास्ट है। लेकिन जो उनकी माता जी हैं उनकी जो हँसी है वो, वो क्या है, वो इनके लिए क्या बन गई है, वो इनके लिए अतीत बन गई है। क्यों? क्योंकि इनकी माता जी अब इस दुनिया में नहीं है, तो वो दुख और पीड़ा व्यक्त कर रही हैं। जी हाँ, explain laboured ease of loss. The poetess mother is long dead and gone, की जो पोएटेस की माता जी हैं उनकी मृत्यु काफी पहले हो चुकी है और अब वो जा चुकी हैं। She misses her very much, वो उनको बहुत ज्यादा याद कर रही हैं। बट ओवर द इयर्स, लेकिन समय के साथ, इतने समय के बाद, she had adjusted with the pain of losing her, कि उन्होंने अपने आप को क्या कर लिया, एडजस्ट कर लिया है with the pain of losing her, कि उनको खोने का जो दुख था उसके दुख के साथ खुद को एडजस्ट कर लिया है, खुद को अनुकूल कर लिया है। बट विद ग्रेट डिफिकल्टी, लेकिन क्या है, बहुत ही कठिन परेशानियों के बावजूद। जी हाँ, how did the poetess mother react when she saw her photograph of sea holiday, कैसे जो पोएट की मदर हैं, माता जी हैं, उन्होंने रिएक्ट किया कैसे, है ना, when she saw her photograph of sea holiday, जब उन्होंने उसके फोटो को, जो हॉलीडे वाली फोटो थी, जब वो उन्होंने देखा या जब उनको देखती तो उन्होंने कैसा महसूस किया। When the poetess mother saw her photograph of sea holidays, she laughed at their dresses, कि वो हंसती भैया कैसे उनके जो कपड़े हैं उनके ऊपर वो हंसती। तो ये था आपका question. What was funny in the photograph, photograph में क्या फनी था? The dresses of the three girls were funny in the photograph, जो ड्रेसेस थे, जो कपड़े थे, जो पहनावा थे उन तीनों लड़कियों के इस फोटोग्राफ में, वो ही बहुत ही ज्यादा मजेदार था। चलिए अगला देख लेते हैं।
Now she had been dead nearly as many years that as that girl lived, and of, of these circumstances there is nothing to say at all. It's silence, silences. जी हाँ, इसके क्वेश्चन है, who does she refer to? She refers to the poetess dead mother. Why is there nothing to say about the death of the poetess mother? The poet finds it difficult to say anything about her mother's death, as her going away forever has left a deep void in poet's heart, and she finds no words to talk about her irreparable loss. और भैया अगला क्वेश्चन है, how many years ago had the poetess mother died? It is some 12 years since the poetess mother passed away. वो बताते हैं कि लगभग 12 वर्ष हो चुका है। Explain its silence silences. The poet is very sad at the death of her mother. She feels lonely in her absence. The pain has silenced her. The pangs of separation and silences surround her. What does this circumstances refers to? This circumstances refer to the death of the poetess mother. सभी क्लासेस की नोटिफिकेशन और पीडीएफ के लिए जुड़ जाएं हमारी टेलीग्राम चैनल से, UP Board Hindi Medium Vidyakul से, जहां पे भैया मिलता है आपको क्वालिटी एजुकेशन। सब्सक्राइब कर लें हमें यूट्यूब पर UP Board Hindi Medium Vidyakul को और UP Board English Medium Vidyakul को। पिछले 3 वर्षों से लगातार स्टेट टॉपर देने वाला उत्तर प्रदेश का एकमात्र संस्थान है, एकमात्र प्लेटफॉर्म है विजय बैच 2025। यहाँ बनेंगे देश बनाने वाले, यहाँ बनते हैं देश बनाने वाले। थैंक यू वेरी मच। उम्मीद करता हूं कि आपको ये पोएम बहुत अच्छी लगी होगी, बहुत शानदार लगी होगी। जो भी आपके सुझाव होंगे, जो भी आपके डाउट होंगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।